नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज इक्यावन वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में अच्छे पद पर हैं, ये जानना चाहते हैं कि आगे की जिंदगी कैसी रहेगी, अच्छी रहेगी कि नहीं, धन को लेके क्या स्थितियाँ दिख रही हैं। धन को लेके विशेष प्रश्न इनके हैं भी नहीं, लाइफ ठीक है, अच्छी है। अब ये पारिवारिक जिंदगी को लेके जानना चाहते हैं, आगे व्यापारिक दृष्टिकोण से जानना चाहते हैं, हथेली पर क्या कुछ कैसी अवस्था, इन सारे महत्वपूर्ण विषय पर इनको जानना है। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके क्वेश्चंस को गहराई पूर्वक सुन लिया, बताने का कोशिश करूंगा। तो गजब की हथेली है, शानदार योगों के साथ। इस प्रकार की स्थिति अगर किसी व्यक्ति के हथेली पर अवस्थित रहती है तो ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में बहुत बड़े कार्य को करते हैं और बहुत सफल होते हैं, साथ ही साथ बहुत धन भी कमाते हैं। तो आइए एक एक करके चीज़ों को देखते हैं। तो जिस प्रकार की चमत्कारी स्थितियां हथेली पर अवस्थित है, जिंदगी पर पैसा आना तय है, जिंदगी पर तरक्की मिलना तय है, वैल्यू मान सम्मान मिलना तय है। तो क्या है वो स्थितियां? सबसे पहले ये भाग्य रेखा देख लो। शुरुआती दौर से थोड़ी मोटी थी, शुरुआती दौर में थोड़ा स्ट्रगल रहा, लेकिन एक पार्टिकुलर समय के बाद भाग्य रेखा बहुत जबरदस्त थी। ये वाले भी भाग्य रेखा के ही ब्रांचेस हैं जो कि अद्वितीय माने जाएंगे। आगे भी भाग्य रेखा चल रही है, बहुत जबरदस्त चल रही है। यहाँ भी भाग्य रेखा के ब्रांचेस, मतलब चमत्कारी भाग्य रेखा, चमत्कारी भाग्य रेखा, इस बात में कोई संदेह नहीं है। इसके उपरांत सूर्य पर्वत पर एक विष्णुमा आकृति आकस्मिक धनलाभ को बता रहा है। आगे भी सूर्य रेखा बहुत जबरदस्त है, ये वाले भी सूर्य रेखा के ब्रांचेस हैं, ये पूरे पुण्य रेखा बहुत जबरदस्त योगों के साथ। और यहाँ भी एक बड़ा सा त्रिभुज साइन बना हुआ है, मतलब ये सब बहुत अच्छी स्थिति होती है। बहुत कम लोगों के हाथ पर इस प्रकार की स्थितियां उत्पन्न होती हैं। इसके बाद देखा जाए तो एक जबरदस्त दिख रहा है स्क्वायर, ये लगभग अड़तीस वर्ष के बाद सक्रिय था और इस प्रकार का स्क्वायर मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख देता है। किसी भी व्यक्ति के हथेली पर रहेगा तो मिलेगा, बहुत लोगों के हाथ पर दिखता है और बहुत लोग मल्टीपल प्रॉपर्टी के सुख से नवाजे जाते हैं। ईश्वर की असीम कृपा, असीम कृपा उनके ऊपर बनी रहती है। इसके बाद देखा जाए तो यहां पर देख लो जाए बुध रेखा बहुत जबरदस्त है, व्यापार की रेखा है, तो संभवतः आगे चल के आप व्यापार करो या व्यापार आप कर सकते हैं, व्यापार करना आपके लिए उचित रहेगा और व्यापार करने में आपको बेनिफिट होगा, जरूर होगा। इसके बाद ये सब भी कुछ यात्रा की लाइन्स है, जीवन पर यात्राएं रहती हैं। इस केस में यात्राओं को लेकर ये चीज़ बता रही है और बहुत हद तक विदेशी धरती से धनलाभ भी होता है, विदेशी यात्राएं भी होती हैं लाइफ में, नो डाउट। इसके उपरांत अगर मैं बात कर लूँ तो बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है, माइंड की तेजी में कोई कहीं कमी नहीं है। मंगल रेखा बहुत शानदार है, इस प्रकार की मंगल रेखा और जीवन रेखा इस बात का परिचय कराती है कि जातक की जिंदगी बहुत कंफर्टेबल रहती है, लंबी रहती है, स्मूथ रहती है।
और ये वाली भी एक और मंगल रेखा, मतलब तीन तीन मंगल रेखा, तीन तीन मंगल रेखा बिल्कुल सामान्य नहीं मानी जाएगी। शुक्र काफी बढ़िया है, दोनों मंगल बढ़िया है, लगभग लगभग प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में है। तो ये राजयोग कारक स्थिति का परिचय करा रही है। राजयोग कारक जिंदगी होती है, कंफर्टेबल लाइफ होती है, कंफर्टेबिलिटी में विशेष दिक्कत नहीं होता है। गुलाबी धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी धन की आवश्यकता हो जिंदगी पर आ ही जाती है। तो धन को लेकर भी विशेष दिक्कतें हैं नहीं, धन भी जब चाहिए तब आ जाता है। आगे अगर मैं देख लूँ तो ज़बरदस्त थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति, दो लाइंस अपने लाइफ में जो भी अपने दम पर रहेंगे। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन्स है, बड़े महत्वाकांक्षी हैं और थोड़े ट्रायंगल्स हैं, तो ये ट्रायंगल्स और महत्वाकांक्षी नेचर को बढ़ा रहा है। ऐसे व्यक्ति एक्सट्रीम महत्वाकांक्षी होते हैं और ये जो इच्छा शक्ति है ना बहुत ज़बरदस्त है। और इस प्रकार का थंब बेसिकली अधिकारी का होता है। ऐसे व्यक्ति आधिकारिक सम्मान को प्राप्त करते हैं और जीवन पर बहुत आगे बढ़ते हैं। सेकेंड फैलेंज मांसल इंडिकेट कर रहा है कि ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में अपनी सम्मान की रक्षा कर पाएंगे और ज़रूर से कर पाएंगे और किसी के अधीन कार्य नहीं करेंगे, ना ही झुकने की इनकी मानसा और लालसा है। और इस प्रकार का स्ट्रांग थंब दिखाता है कि जातक किसी भी बड़े संस्थान का नेतृत्व कर सकते हैं, नेतृत्व करने की बड़ी अच्छी क्षमता रहती है और साथ ही साथ जिम्मेदारी से किसी भी, किसी भी कार्य को करना इनको पसंद होता है। तो बेहतरीन थंब है। अगर मैं आगे देख लूँ तो ये तो थी पॉजिटिविटी। अभी अगर मैं नेगेटिव चीज़ पर विचार कर लूँ तो शुरुआती दौर में डेफिनेटली स्ट्रगल रहा है, लाइफ में सक्सेस बहुत आसानी से नहीं मिला है, काफ़ी श्रम करना पड़ा है, काफ़ी मानसिक और शारीरिक श्रम आपको करना पड़ा है, तब जाके आप सक्सेस को प्राप्त कर पाए हैं। तो स्टार्टिंग फेज में स्ट्रगल रहता है। एक मानसिक तनाव वाला आयु था, एक युवा आकृति थी, लगभग आपके देख लो 33 वर्ष की आयु से लेके ये लगभग आपके 36 तक, ये ज़्यादा मानसिक तनाव को बता रही थी। इस, इस आयु में, इस अवधि में जातक के ज़िंदगी पर ज़्यादा मानसिक तनाव होते हैं, तो ये एक मानसिक तनाव का परिचय करा रही थी, एक प्रकार की नेगेटिविटी है। इसके उपरांत थोड़ा मूड स्विंग आपका होगा, थोड़ा स्टार्टिंग में ज़्यादा मूड स्विंग रहता होगा, 30-31 वर्ष की आयु तक मूड स्विंग की स्थितियां दिख रही थी। और थोड़ी सी जो एक प्रश्न थे आपके पारिवारिक ज़िंदगी को लेकर, तो बृहस्पति का यहाँ से थोड़ा सा गड़बड़ी पारिवारिक ज़िंदगी में उतार चढ़ाव को बताता है, पारिवारिक ज़िंदगी में परेशानियों को बताता है, जहाँ तक मैं हथेली के माध्यम से देख पा रहा हूँ। तो यहाँ पर से ये थोड़ी दिक्कत रहेगी, बाद बाकी और तो कोई दिक्कत है नहीं। तो मानसिकता वाली फ़र्क है, मान लिया जाए आपकी मानसिकता कुछ और है, आपके पारिवारिक परिवार के जो लोग होंगे उनकी मानसिकता कुछ और होगी, तो शायद टैली ना कर पाए, तो टैली ना करने वाली स्थिति दिख रही है, बाद बाकी जो चीज़ें सब ठीक ही हैं। इसके उपरांत अगर देखा जाए और कोई खास नेगेटिविटी मुझे नजर आ नहीं रही है। जीवन रेखा पर कोई खास राहु रेखा थी नहीं, और अगर राहु रेखा होती भी तो विशेष दिक्कत वाली बात नहीं थी, राहु रेखा विशेष तकलीफ आपको नहीं दे पाती, ये आप ये रियलिटी है। तो यहाँ पर से ये इनकी पॉजिटिव नेगेटिविटी हो गई। बाकी अभी जीवन रेखा के विश्लेषण से आगे की लाइफ को क्लियर कर देते हैं, जो भी आपके मूल प्रश्न थे कि आगे की जिंदगी कैसी रहेगी, अच्छी रहेगी भी कि नहीं, उन सारे महत्वपूर्ण विषय पर विचार कर लेते हैं।
तो आइए देखते हैं। तो ये हो गई माइंड रेखा, ये हो गई लाइफ लाइन। तो यहाँ पर से कुछ प्रगति की रेखा है, ज़िंदगी पर प्रगति को बताती है। और यहाँ पर से एक डिस्ट्रैक्शन, ये लगभग आपके बीस वर्ष के आसपास थे, कोई दिक्कत थी, एक बाईस वर्ष में तरक्की थी, फिर लगभग एक आपके चौबीस में थी, आगे एक और दिक्कत के योग थे लगभग सत्ताईस वर्ष में, फिर एक लगभग बत्तीस वर्ष में तरक्की का योग थे, एक तैंतीस वर्ष में कोई दिक्कत का योग बने थे। राहु रेखा किसी भी प्रकार की परेशानियों को बताती है। अगर आप परेशानियों का नाम लेंगे तो परेशानी पारिवारिक, मानसिक कोई भी हो सकती है। तैंतीस वर्ष के बाद तरक्की हुई, अच्छी तरक्की हुई है। लगभग आपके छत्तीस के बाद और तरक्की हुई, छत्तीस में एक प्रोग्रेस रेखा थी, उसके बाद भी जीवन रेखा बहुत ज़बरदस्त थी। एक और तरक्की का योग लगभग आपके अड़तालीस के आसपास थे। अड़तालीस के आसपास एक यात्रा के योग लगभग बावन इक्यावन के आसपास, कुछ बड़ी यात्राएं होंगी, पचास के बाद योग बने हुए हैं, हो सकता है बावन में भी हो जाए। उसके बाद भी जीवन रेखा अच्छी स्मूथ लाइफ रहेगी, कुछ यात्रा भी है एक लगभग छप्पन के आसपास। उसके बाद देखा जाए तो मंगल रेखा बढ़िया है, इस प्रकार की मंगल रेखा दीर्घायु योग तो प्रदान करती ही है। अब सत्तर वर्ष बच लीजिए आप, और क्या चाहिए लोगों को। अगर हम स्वस्थ सत्तर वर्ष बच लिए तो बहुत बच लिए, लेकिन आपकी आयु लंबी है। ऐसे व्यक्ति लंबा जीवन व्यतीत करते हैं। वैसे आयु को लेकर मैं विशेष टिप्पणी नहीं करता, क्योंकि आयु को लेकर विशेष टिप्पणी करना भी अनुचित है, वो करना भी उचित नहीं रहता, वो करना करना भी मैं नहीं समझता हूँ उचित है। लेकिन जिस प्रकार की आपकी जीवन रेखा की बनावट है, जिस प्रकार की स्थितियां आपके हाथ पर अवस्थित है, ऐसे व्यक्ति लंबी लंबी जिंदगी बताते हैं, लंबा जीवन बिताते हैं। चलो जी, ये तो हो गई इनकी पॉजिटिविटी नेगेटिविटी क्वेश्चंस। अभी इनके तरीका हम जलन अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखें, सीखें, समझें। तो यहाँ पर से आ गया स्क्वायर स्पान, प्लानिटरी कंडीशंस अच्छे हैं, राज्यों कारक के लिए कंफर्टेबल लाइफ तो रहती है। गुलाबी धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी धन की आवश्यकता हो जिंदगी पर आ ही जाता है। और थंब के बारे में बात कर ही लिया हूं मैं। बाद बाकी समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी समझदार है, फिंगर पर खड़ी रेखा है, बहुत ही अच्छे हैं दिल के, दिल में कोई किंतु परंतु वाली बात नहीं है। उसके बाद थोड़े इंट्रोवर्ट है, सबसे घुलना मिलना पसंद नहीं है, और क्या ही करना। फिंगर लंबे खड़े हैं, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी होती है। टिंड करे अच्छी धार्मिक आस्था। सैटर्न फिंगर लंबी है, काफ़ी मेहनती है। सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फर्स्ट फैलेंज के ऊपर है, तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल है। फिंगर लंबे खड़े हैं, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी होती है। बृहस्पति एक समय के बाद बेहतर थी, स्क्वायर्स था, तो छत्तीस वर्ष के बाद जीवन अच्छा रहा है। परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहते हैं। बृहस्पति प्रबलतम स्थिति में है, वैल्यू मान सम्मान मिला है लाइफ में। छत्तीस वर्ष के बाद तनाव था, छत्तीस वर्ष के बाद कोई विशेष दिक्कत नहीं था। पैंतीस वर्ष के बाद एक और माइंड रेखा ने कहीं ना कहीं साथ निभाया आपका, तो मैच्योरिटी आपको आ ही चुकी होगी और आप तनाव से लड़ने की ताकत भी कहीं ना कहीं आपको मिल रही होगी एक और माइंड रेखा की वजह से। सामान्य भावुक है, बहुत ज़्यादा भी नहीं। बाकी आगे हृदय रेखा ठीक है, विष्णु योग का फॉर्मेशन है, रूटीन को फॉलो करने वाले हैं, बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है, यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती है। देखा जाए तो भाग्य रेखा जीवन के लास्ट तक है, सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग थे वो तो हुआ। थोड़ी मूड स्विंग की प्रॉब्लम थी सामान्य रूप से। बाद में एक स्टार जैसी आकृति सैटर्न पर नजर आ रही है, तो लगभग पचास वर्ष की आयु के बाद एक्सट्रीम धन लाभ होगा। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, बहुत समझदार है, जबरदस्त सूर्य रेखा है, कमाल की सूर्य रेखा है। एक फिशनुमा आकृति आकस्मिक धन लाभ को बताता है और लगभग पैंतालीस वर्ष के बाद इसके रिगार्डिंग धन लाभ होता है।
एक और आपके सूर्य रेखा के ब्रांचेस तो ये इंडिकेट कर रहे हैं कि ऐसे व्यक्ति को पैतृक संपत्ति का भी मध्यम स्तरीय साथ मिलता है और बल्क में पैसे आने के योग को बताता है। तो व्यापार करेंगे तो ज़रूर कमा पाएँगे ज़्यादा। एक आपके फिशनुमा आकृति है तो ये इंडिकेट कर रही है कि ज़िंदगी कंफर्टेबल रहती है। और यहाँ पर से पूरे पुण्य रेखा तो ये बता रही है कि जातक की ज़िंदगी बड़ी अच्छी रहती है, मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख मिलता है। बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है, ये बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, दिमाग बहुत तेज़ी से कार्य करता है, सन मरकरी अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करने वाली स्थितियाँ हैं। दोनों मंगल बढ़िया है तो एनर्जेटिक तो है। मंगल आपके स्वस्थ स्वास्थ्य को भी बताता है, अच्छी ज़िंदगी को भी बताता है, कंफर्टेबल लाइफ को भी बताता है और आगे दीर्घायु को भी बताता है। तो वो चार ही चीज़ें मुझे दिख रही हैं, चूँकि दोनों मंगल बहुत ही अच्छा है। चंद्रमा अच्छा है, कुछ यात्राओं के योग है, जीवन पर यात्राएँ रहती हैं, ये सब भी कुछ यात्राओं के योग को बता रही हैं। भाग्य रेखा थोड़ी मोटी थी शुरुआती दौर से, मोटी भाग्य रेखा बताती है जातक की ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स, स्टार्टिंग फ़ेज़ में स्ट्रगल रहे, तीस वर्ष के बाद चीज़ें बहुत ही अच्छी रही हैं। एक स्क्वायर जैसी आकृति है तो ये इंडिकेट कर रही है अड़तीस वर्ष के बाद जीवन बढ़िया रहता है। ये भी एक सूर्य रेखा बहुत ज़बरदस्त, बुद्ध रेखा बड़ी कमाल है, मनी ट्रायंगल के साथ है, पैसा आता ही है। जीवन रेखा बहुत बढ़िया है, यात्राएँ आपके पचास वर्ष के बाद होंगी डेफिनेटली। बाकी लग्जरियस लाइफ के पूरे योग है। शुक्र बढ़िया है, शादी के बाद भाग्योदय, मनी मैनेजमेंट प्रबल है, जिंदगी पर पैसा आता ही है। थोड़े स्ट्रेस के लाइन जरूर थे, स्ट्रेस को दिखाती हैं ये। बाद बाकी मंगल पर ये लाइन्स इंडिकेट कर रही हैं कि ऐसे व्यक्ति थोड़ा टेंशन लेते हैं लेकिन सामान्य है। शुक्र मंगल बढ़िया है तो जिंदगी एकदम कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतेगी, एकदम कंफर्टेबल लाइफ। तो ये था इनके तले का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।